हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी मैं हूँ आपकी मित्र मुनिका लेकर आई हूँ आपके लिए आज के दिन के लिए कुछ अच्छे विचार कहते हैं यदि दिन की शुरुवात एक अच्छे विचार के साथ हो तो पूरा दिन बहुत ही उच्छाहित रहते हैं और हमारा सारा क काम भी अच्छे से हो जाता है और बश्चपन में तो हमने ऐसा भी सोना था कि सुभा सुभा हम जो सुनते हैं वो दिन भर हमें याद रहता है और दिन भर हम उस पर मनन करते हैं उसके अनुसार जीवन जीते हैं चलिए शुरुवात करते हैं आज के अच्छे विचारों के इंतजार नहीं करना चाहिए क्योंकि जो आज है वो ही सबसे बड़ा मौका है गलत तरीकों से सफल होने से कई गुना बहतर है सही तरीके अपना कर आसफल हो जाना जिन्दगी का हर एक छोटा हिस्सा ही हमारे जिन्दगी की सफलता का बड़ा हिस्सा होता है कमजोर व्यक्त तब रुख जाते हैं जब ठक जाते हैं और आगे नहीं चल पाते लेकिन एक विजयता तभी रुखता है जब वो जीत जाता है आपके जिन्दगी बहुत ही अनमोल और सुन्दर है इसे फालतों और बेकार बातों में ना गवाएं प्रेम एक ऐसी चीज है जो हारे हुए व व्यक्ति को भी नीचे गिरा देती है जब आपको लोग पूछें कि आप क्या काम करते हैं तो वे लोग वास्तव में आपको कितनी इज़त देनी हैं इसका अंदाजा लगाते हैं किसे फी व्यक्ति को ये नहीं सोचना चाहिए कि वो अपने जिन्दगी में कितना खुश है बलकि ये सोचना चाहिए कि उसकी वज़ा से कितने लोग खुश हैं आपके जिन्दगी का हर एक दिन अच्छा हो ये कोई जरूरी नहीं है लेकिन हर दिन हमेशा से बहतर हो ये जरूरी है कोई भी काम हमें करने से पहले मुश्किल ही लगता है सफल विक्ति अपने लिये फैसले बदल देते हैं बनना है तो पानी की तरह बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है बाकि पत्थर तो लोगों का रास्ता रोकते ही हैं हमेशा दूसरों की सफलता पर ध्यान देने से बहतर है अपनी सफलता पर ध्यान देकर उनसे भी बहतर बन जाना व्यत्ति को परच्छाई और आइने के जैसे दोस्त बनाने चाहिए क्योंकि परच्छाई कभी साथ नहीं छोड़ती और आइना कभी जूट नहीं बोलता हमारी समस्या का हल सिर्फ हमारे पास ही है दूसरों के पास तो हमारी समस्या का सुझाव है एक समस्दार वेक्ति खुद गलतियां कम करता है जबकि वो दूसरों की गलतियों से ही सब कुछ सीख जाता है हमारे जीवन में क्रोध और एक आधी के समान है क्योंकि इनके जाने के बाद ही हमें अपने नुक्सान का पता चलता है अपने समय और अपने शब्दों के उस समय उम्मीद हमें कान में कहती है एक बार और कोशिश कर ले यदि आप ये सोचते रहें कि लोग क्या कहेंगी तो आप अपने जीवन की पहली परिक्षा में ही हार गए हैं आपको बोलना ही है तो सभके सामने बोलो क्योंकि पीट पीछे तो सब बोलते ही हैं यदि आप आपको अपने जीवन में सफलताओं का आनंद लेना चाहते हैं तो अपने जीवन में कठनाई को कभी आने से नहीं रोकें तो दोस्तों आजके विचार आपको कैसे लगे हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और पसंद आए हैं तो इसे लाइक करें शेयर करें और सुनते रहें इसी तरह से अच्छे विचारों की इस रंकला को मोनिका के साथ Have a nice day, आपता दिन शुभ हो